आज डिसकस करेंगे कि जो कार की विंडोज होती है हमारी जो मोटर कार होती है उसकी विंडो होती है उनकी अंदर जो गलास लगे होते हैं वो अप और डाउन मोशन कैसे करते हैं जब हमें एक बटन को दबाते हैं तो वो अप और डाउन कैसे मूव करते हैं तो इसका लिंकिं करते हैं वो हमने यहां पे दो फिगर बनाई है इसके थुरू हम उसको समझेंगे तो बहुत ही सिंपल मेकनिजम होता है यह जो ग्लास को अप और डाउन करता है वो देखेंगे कैसे देखिए फर्स्ट फिगर के अंदर पहले हम देखते हैं जो लिंकिंग मेकनिजम है उसको स क्लोज कर दें तो ये दोनों आरं एक दूसरे के पास हाएंगे और ये उपर जाएगा जो यह напр लिंकिंग मेकनिजम बनाया है यह देखिए यह दो आरम है इसकी एक आरम के साथ यहां पर लगा है यह सक्टर लगा है इस तरह का एक गियर कट गियर के जो टीथ होते हैं इस तरह इसके उपर कट किये हुए है इसको हम सक्टर बोल सकते हैं गियर सक्टर की एक सक्टर काटा भी गीर्स हैं तो इसके अंदर जो गीर्स हैं वह हमारे गीर्स हैं according to जो हमें required रेशु चाहिए velocity की उस तरह से हमने reduction की हुई है माल लिजीए एक small gear है उसको हम बड़े gear से connect करते हैं तो जो जो small gear rotate करेगा अगर माल लिजीए यह 10 turn rotate करेगा तो यह एक turn rotate करेगा जो बड़ा gear है तो इस तरह से gear reduction जो हमने जो velocity reduction की हुई है ताकि gear के थुरू हम इस ratio को maintain कर सकें कि कि कितनी speed पे हमें इसको यह arm ऐसे आप और डाउन करना है तो यह हमें देखना है तो यहां पे इस motor के अंदर जो gear reduction है गीर की जो हमने जो combination बनाया है इस हिसाब से बनाया है कि इस arm को एक दम से हम नीचे ना लाएं कि अराम-राम से नीचे लाएं और अराम-राम से इसको up करें तो यह arm हमारी motors के gear से connect है और यहां पे sector connect है तो यह linking mechanism यह है motor के साथ दूसरा जो यह दूसरी arm है इसके यहां पे एक लगा है roller यह roller लगा है यह roller हमारा इस guideway के अंदर यह हमारी एक guideway लगी हुई है जो कि एक जगा fix होती है तो यह roller जो है move करेगा इस तरह कर सकता है और इस तरह कर सकता है क्योंकि यह तो एक तरह का जो linking mechanism है इस तरह से ही करेगा move और यह हमारा इस तरह से move करेगा तो अब जब यह उपर जाएगा देखे जब इस तरह से rotate करेगा यह clockwise direction में rotate करेगा तो यह sector को नीचे की तरफ खीचेगा नीचे की तरफ खीचेगा तो यह arm इस तरह से उपर की तरफ जाएगी तो उपर की तरफ जाएगी जब यह जाएगी तो यह इसको भी खीचेगा और यह इस तरफ move करेगा तो हमारा यह पूरा mechanism इस window glass को उपर ले जाएगा इसी तरह से जब भी यह motor reverse direction में काम करेगी तो यह arm नीचे आएगी और इसको यह इस तरफ दखेलेगा इस तरफ दखेलेगा तो यह नीचे आएगी और window glass भी हमारा नीचे आएगा तो एक mechanism तो यह होता है लगबग दूसरा mechanism हम क्या use कर सकते हैं वह figure two में देखते हैं इसके अंदर देखिए इसके अंदर भी एक simple सा mechanism है एक दो पुली हमें लेनी है एक अपर पुली एक लोवर पुली वह इनके ऊपर हमें एक वायर लगानी है यह पुली है और यह पुली है यह हमारी connected है इस regulator के साथ इसको हम regulator बोलते हैं क्योंकि यह regulate करता है window glass को यह है window glass यह सारा window glass है यह हमारी motor यह है motor जो की power देगी इसको rotate करने के लिए तो इसके अंदर भी इसी तरह से gear mechanism होता है तो जब यह rotate करता है यह पुली mechanism हम इसके अंदर ले सकते हैं तो जब यह rotate करती है तो यह इस thread को खीचेगी करेगा और यह उपर की तरफ जाएगा उपर की तरफ जाएगा तो इसके उपर window glass है तो window glass उपर जाएगा इसी तरह से जब यह reverse काम करेगी तो यह इसको नीचे की तरफ खीचेगी इसको नीचे की तरफ खीचेगी और यह regulator जो है जो जिसके उपर window glass है regulate कर रहा है जो window glass को वो नीचे की तरफ आएगा तो एक easy, बहुत easy mechanism है कि जब हम इसको इस तरह से घुमाएंगे तो ये इसको ऊपर खीचेगा और जब इस तरह से हम इसको घुमाएंगे तो ये इसको नीचे खीचेगा तो एक तरह का ये window glass को operate करेगा up और down motion के लिए तो इस तरह से कुछ simple से mechanism use करके, कुछ simple से linking mechanism use करके हम काफी अच्छी जो एक mechanism बना सकते हैं जो की हमारे daily use में काम आते हैं तो इस तरह से car की जो window glass है वो up और down होती है तो ये थी कि how car window glass works in upon down motion thank you video देखने के लिए और जैदा updating videos के लिए आप हमारे channel learn and grow पे हमें subscribe कर सकते हैं thank you